नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आप भारत में पैदा हुए हैं, इसीलिए आपको गेहूं की कमी नजर नहीं आ रही, लेकिन आप लोगों को बता दूं कि दुनिया भर के अंदर गेहूं की कमी को लेकर बहुत ज्यादा चिंता है और ये चिंता इस कदर है कि वैज्ञानिक आज से 300 साल पुराने एक ऐसे बीज के ऊपर शोध कर रहे हैं जिससे उनको ये उम्मीद है कि गेहूं को हम हर प्रकार की कंडीशन में और हर प्रकार के वातावरण के अंदर उगा पाएंगे। वो किस्म कौन सी है ये तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले ये बता दूं कि गेहूं की कमी दुनिया भर में नजर क्यों आ रही है और दूसरा भारत के अंदर ये कमी कम क्यों दिखाई दे रही है, ज्यादा लोगों के ऊपर असर नहीं हो रहा इस कमी से, और तीसरा उस किस्म का नाम क्या है। तो जानते हैं दोस्तों, सबसे पहले कारण क्या है कि दुनिया भर में गेहूं की कमी आ रही है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि ग्लोबल टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस तक बढ़ गया है और इस वजह से गेहूं का उत्पादन 6.4% कम हो गया है। दूसरा कारण है, हम जो भूमि के अंदर बहुत ज्यादा स्तर के ऊपर पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर डालने लगे हैं, उसकी वजह से भूमि की उपजाऊ क्षमता भी कम हो गई है। और तीसरा कारण है रशिया और यूक्रेन का युद्ध, जिसने जो एक फूड चेन चल रही थी उसको अचानक तोड़ दिया और उसकी वजह से दुनिया में हाहाकार है। अब रही बात कि भारत के अंदर यह हाहाकार क्यों नहीं दिखाई देता, क्योंकि भारत की सबसे बड़ी खासियत यह है कि भारत के अंदर 60% से ज्यादा भूमि के ऊपर खेती होती है और जिसके अंदर गेहूं, गन्ना और चावल मुख्य फसलें हैं। अब रही बात दूसरा कारण क्या है, तो भारत के अंदर प्रोक्योरमेंट करने के लिए गेहूं को किसानों से खरीदकर उसे सुरक्षित रखने से लेकर आम लोगों तक भेजने का पूरा एक प्रोसेस है और जिसके अंदर सरकार बहुत बड़ा पैसा खर्च भी करती है और बहुत ज्यादा सब्सिडी भी देती है। इसीलिए हम भारतीयों को, आम लोगों को गेहूं की कमी जो है वो महसूस नहीं हो रही। अब करते हैं आगे की बात कि वो बीज कौन सा है जिसको लेकर शोध हो रहा है। तो सन 1700 के अंदर एक James कुक नाम का बीज था जिसे प्रिजर्व किया गया और एक म्यूजियम के अंदर रख दिया गया, जिसकी तस्वीर कुछ ऐसी है। बिल्कुल पतली पतली सी टहनियां, मतलब बालियां, और उनके अंदर हल्के हल्के से बीज आपको दिखाई देते थे। ये एक जंगली गेहूं थी जिसे Wild Wheat के नाम से जाना जाता था, जिसका नाम बाद में James कुक रखा गया। ये कितनी पुरानी है ये तो किसी को नहीं पता, लेकिन सन 1700 के अंदर इसके अंतिम अवशेष जो है वो रखे गए थे सुरक्षित।
तो इसके अंदर ये काबिलियत है इस गेहूं के अंदर कि ये हर प्रकार के वातावरण के अंदर हो सकती है, हर प्रकार के एरिया के अंदर हो सकती है, हर प्रकार के टेम्परेचर को ये शूट करती है। तो वैज्ञानिक चाहते हैं कि इसके ये अनुवांशिक गुण जो हैं वो ले लिए जाएं और आधुनिक गेहूं जो है उसके ज़्यादा प्रोडक्शन वाले गुण ले लिए जाएं और दोनों को मिलाकर तीसरा नया बीज तैयार किया जाए जो पूरी की पूरी दुनिया के अंदर उगा सके लोग और गेहूं की जो कमी है उससे निजात मिल सके। तो वैज्ञानिक अभी प्रयास कर रहे हैं और इस गेहूं की किस्म का नाम है James Cook, जो वाइल्ड किस्म है। और मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि जब भी आप खाना खाएं और थाली के अंदर अगर एक निवाला भी बच जाए तो सोचना कि आपने छोड़ दिया है, लेकिन दुनिया के अंदर कोई ना कोई भूखा सो रहा है। इस वजह से खाना खाते वक्त आज ही प्रण ले लें कि कुछ भी ओंठा नहीं छोड़ेंगे, कुछ भी थाली के अंदर छोड़ेंगे नहीं। खैर, देश बचाइए, दुनिया बचाइए और गेहूं बचाइए। देखते रहिए ABC india.